GangaDusshera 2021, जानिए कब है गंगा दशहरा, शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और महत्व। Hello and welcome everyone, welcome to GRS Technical. आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को गंगा दशहरा के बारे में बताने वाली हूँ, तो आज की इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगती हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। हिंदू धर्म में गंगा दशहरा का विशेष महत्व है। हम सभी जानते हैं कि गंगा जल सबसे शुद्ध होता है। किसी भी प्रकार की पूजा, यज्ञ, हवन और शुद्धिकरण में गंगा जल का इस्तेमाल किया जाता है। हर साल ज्येष्ठ महीने के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को गंगा दशहरा मनाई जाती है। इस बार गंगा दशमी 20 जून को पड़ रही है। इस खास दिन गंगा स्नान करने के बाद दान पुण्य करने से विशेष फलों की प्राप्ति होती है। कोरोना वायरस की वजह से गंगा दशहरा के दिन आप पवित्र नदी में स्नान करने के बजाय नहाने के पानी में कुछ बूंदें गंगा जल की मिलाएं। आइए जानते हैं गंगा दशहरा से जुड़ी बातों के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे गंगा दशहरा के शुभ मुहूर्त के बारे में। तो दशमी तिथि आरंभ होगी 19 जून 2021 को शाम छः बजकर के पचास मिनट पर और दशमी तिथि समाप्त होगी 20 जून 2021 को शाम को चार बजकर के पच्चीस मिनट पर। पूजा विधि के बारे में अगर हम बात करें तो गंगा दशहरा के दिन सुबह सुबह उठकर नहाने के पानी में गंगा जल मिला करके आपको स्नान करना चाहिए। इसके बाद भगवान सूर्य को अर्घ देना चाहिए और माता गंगो के गंगा के मंत्रों का आपको जाप करना चाहिए। माता गंगा की पूजा के बाद गरीबों, ब्राह्मणों और ज़रूरतमंदों को दान पुण्य करना चाहिए। आइए जानते हैं दोस्तों गंगा दशहरा का महत्व। हिंदू धर्म में गंगा दशहरा का विशेष महत्व है। इस दिन को गंगा जयंती के रूप में भी मनाया जाता है। माना जाता है कि इस दिन माँ गंगा स्वर्ग से उतरकर धरती पर आई थी। इसके बाद से माँ गंगा की पूजा करने की परंपरा शुरू हुई है। इस खास दिन पवित्र नदी में स्नान और दान पुण्य करने से महायज्ञों का फल मिलता है। इसके अलावा इस दिन सत्तू, मटका और हाथ का पंखा दान करने से विशेष फलों की प्राप्ति होती है। पौराणिक कथाओं की माने तो गंगा माता को स्वर्ग से धरती पर भागीरथ लाए थे। इसके लिए भागीरथ ने कठोर तपस्या की थी। जब माता गंगा प्रसन्न हुई और उन्होंने कहा, कोई मेरे वेग को कोई रोकने वाला चाहिए, वरना मेरे वेग धरती को चीरते हुए रस्तल में चली जाएंगी और पृथ्वी के लोगों को पाप से मुक्ति नहीं मिल पाएगी। गंगा के वेग को रोकने के लिए भागीरथ ने कठोर तपस्या कर भगवान शिव को प्रसन्न किया। इसके बाद भगवान शिव ने गंगा को अपनी जटाओं में धारण कर लिया। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।